Hello everyone, so welcome back to my channel always with JASMEET KAUR. So आज हम करने वाले हैं स्पोर्ट्स की worksheet number two. So our first question is write the benefits of this poses. तो जो ये पोजेस दिए गए हैं हमें इनके बेनिफिट्स लिखने हैं कि हमें इनसे क्या क्या बेनिफिट्स प्रोवाइड होते हैं। तो पहला है सूर्य नमस्कार, सेकंड है पश्चिमोत्तानासना, थर्ड है Gomukh Asana, fourth triangle pose, fifth Ardha Matsyendrasana the half fish pose. तो हम इनके आंसर्स देख लेते हैं। तो ये है इसके आंसर्स। सूर्य नमस्कार का आंसर है Surya Namaskar is also known as the ultimate asana, strengthens your back as well as your muscles and brings down blood and sugar levels. जो सूर्य नमस्कार है वो अल्टीमेट आसना के नाम से भी जाना जाता है। ये आपकी बैक को पूरी तरह से मजबूत और मसल्स को भी मजबूत रखता है और आपके ब्लड और शुगर लेवल्स को भी डाउन रखता है। Paschimottanasana calms the brain and helps relieve stress and mild depression. ये हमारे ब्रेन को, अ, काम रखता है और हमारे स्ट्रेस को दूर करने में भी हमारी मदद करता है। Strengthens the spine, shoulders, hamstrings. ये हमारे शोल्डर्स को पूरी तरह से मजबूत रखता है। इम्प्रूव डाइजेशन, ये हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव रखता है। Gomukh Asana relieves chronic knee pain, ये हमारे जो नी पेन होता है उसको रिलीव करने में हमारी मदद करता है। Strengthens your spine and abdominal muscles, ये हमारी मसल्स और बोन्स को बिल्कुल सही रखता है। Triangle pose helps relieve stress, ये हमारे जो स्ट्रेस होता है उसको कम करने में हमारी मदद करता है। इम्प्रूव डाइजेशन, ये हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है। Ardha Matsyendrasana it cleans your internal organs, ये हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को क्लीन रखता है। It will improve digestion as well as elimination of the waste, ये हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और वेस्ट को, अ, वेस्ट को बाहर निकालता है। तो ये थी आज की हमारी स्पोर्ट्स की worksheet number two. I hope you like this video and how was the video let me know in the comment section. And अगर आपको मेरी videos अच्छी लगती हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको मेरी ये वर्कशीट्स के आंसर्स और एक्सप्लेनेशन अच्छी लगती है। Thank you and let me know in the comment section how was the video. Bye bye.